हेलो एवरिवन इस वीडियो में हम stresses due to various types of loading Maxwell theorem और Castilegano theorem के बारे में बात करेंगे स्टार्ट करते हैं stresses due to various types of loading से सबसे पहले जो load हमारा पास आता है वो है gradually applied load suppose करते हैं कि हम लोग एक load P जो है gradually apply कर रहे हैं ने mamentatorial के उपर तो जब हम इसे apply करेंगे तो material जो है वो deform होगा जिसकी वज़े से sigma stress जो है material के अंदर आ जायेगा तो यहाँ पे load जो है वो अपनी potential energy खो रहा है और material जो है वो strain energy को store कर रहा है तो यहाँ पे potential energy आपके load जो है लोस्ट कर रहा है और material जो है denote होता है जब आप इन दोनों को statement को बराबर रखेंगे तो जो आपकी stress की value निकल कर आएगी वो p upon a आएगी means load upon area आएगी वहीं जब हम लोग second type के load की बात करते हैं तो वो suddenly applied load है जब हम किसी भी load को suddenly apply करते हैं तो वो throughout पर जब भी जितना भी process of deformation आपका चलेगा deformation का जितना भी process आपका चलेगा throughout deformation वो जो है constant maintain रहेगा constant बना रहेगा तो आप load और elongation के बीच में जो plot आपको देखने को मिलेगा वो x-axis के parallel आपको नजर आने वाला है यह आपका plot है load और elongation के बीच में जो की आपको x-axis के parallel नजर आएगा तो यहाँ पर work done जो रहेगा वो इ आपकी length है वो डेलल है मलब elongation जो है वो डेलल है तो आप load को डेलल से मलब P को डेलल से multiply करेंगे तो यह आपका area रहेगा shifted portion का जो की work done होने वाला है वहीं हम जानते हैं कि जो work done होता है वो आपका strain energy के बराबर होता है अगर यहाँ पर हम लोग strain energy की बात करें on basis of suddenly applied load तो वो sigma su square over 2e into v होने वाला है half of sigma upon e into volume यही आपका strain energy होता है volume यहाँ पर area into length है और sigma की जगह आपने sigma su लिखा है तो जब हम आगे बढ़ते हैं तो आप क्या करेंगे आपका जो work done होगा वो आपके strain energy के बराबर होगा आपने दोनों को बराबर रग दिया यहाँ से आप sigma की value calculate करेंगे sigma su की तो बाकी सब cancel होके sigma su जो है वो twice of p by a आ जाएगा p by a क्या था आपका stress due to gradually applied load अभी हमने gradually apply में बात किया तो आपका जो sigma है वो p upon a आया था तो आप यह कह सकते हैं कि जब हम suddenly कोई load apply करते हैं किसी भी material के ऊपर तो जो stress produce होता है वो double होता है in comparison to load applied on by gradually load applied gradually अगला हम जब शुरू करते हैं तो वो impact loading है impact loading में क्या होता है कि हम लोग एक weight को किसी भी member के ऊपर मतलब अपने material के ऊपर हम लोग गिराते हैं किसी height से तो जो kinetic energy होती है आपकी गिरने वाले weight की वो उस member के अंदर deformation लेके आती है तो इसके लिए हम क्या कर रहे है हमने ए एक रोड ली है जिसकी length जो है L है cross sectional area जो है वो A है उपर की side यह fix है और नीचे इसके उपर एक collar लगा हुआ है आपने weight लिया है W जो कि freely आपकी road पर slide कर सकता है और यह collar के उपर एक height x से गिरता है या आप इसको drop करवाते हैं तो जो falling weight है आपका W जो है वो जब impact करेगा roller के उपर तो उसकी वज़े से collar में यहाँ आपकी road की length में डेलल आई जो है extension आएगा और sigma i जो है आपका tensile stress यहाँ पर produce होने वाला है यहाँ पर जो यह आई है आपका यह impact loading से refer होता है यहाँ जो है उसको हम impact load कहते हैं यहाँ पर जब यह इसके उपर strike करेगा extension आएगा त W into H plus Del Li H plus Del Li जो है वो आपकी height है work done का आपको पता है यहाँ पर बात करें जो भी potential energy रहेगी वो work done के बराबर रहने वाली है MGH mass into acceleration due to gravity जो है वो आपका weight होता है तो आपने W लिख लिया height यहाँ पर कितनी है H और Del Li जो change आ रहा है उन दोनों को आप total करेंगे वो आपकी H हो जाएगी तो work done आपका W H plus Del Li रहने वाला है वही energy stored की बात करें तो half sigma upon E into V यह आपकी strain energy होती है तो इसके base पर volume का आप area into length भी लिख सकते हैं जिस basis पर आपका formula जो है वो इस तरीके से convert हो जाएगा यहाँ पर Del Li जो है उसको आप sigma L upon E भी लिख सकते हैं तो आपने Del Li की equation बनने वाली है वो AL upon 2E sigma I square minus WL upon E sigma I minus WH equals to 0 बनने वाली है अभी आपकी quadratic equation है जब आप इस quadratic equation को solve करेंगे तो आपके पास आपका stress की value आएगी आप सब को पता है quadratic equation को solve करने के लिए जो आपका formula होता है root निकालने के लिए x equals to minus b plus minus under root b square minus 4ac upon 2A उसी formula को आप use करेंगे और आप stress की value यहाँ पर quadratic equation को solve करके calculate कर सकते हैं तो आपका sigma I जो आएगा वो W upon A plus minus under root W square upon A square plus 2WHE upon AL आएगा अब यहाँ पर जो आपका negative sign है उसको आप नहीं include करेंगे reason उसका यह है कि stress जो है वो compressive नहीं हो सकता क्योंकि आपकी bar जो है वो elongate हो रही है वो उसकी length जो है बढ़ रही ह तो आपके sigma I की value हो जाएगी W upon A plus W upon A under root 1 plus 2H AE upon WL W upon A को common लेके आप इसको इस expression में भी denote कर सकते हैं वहीं अब हम अलग-अलग cases की बात करते हैं case 1 में हम कहते हैं कि del L I जो है वो neglect किया जा रहा है in compare to H कि आपका del L I length जो आपका elongation है वो बहुत छोटा है in comparison to height तो यहाँ पे आप del L I को cancel कर सकते हैं आपके W H की जो value आएगी वो sigma I upon 2E AL आने वाली है जिसकी वैसे sigma I जो है आपका वो under root 2WH upon AL हो जाएगा वहीं आप H को 0 रखे हैं कि आप कि किसी भी height से उसको नहीं गिरा रहे हैं तो आपका जो sigma I है वो 2W by A आएगा यानि कि वहीं आने वाला है जो sudden apply load में आया था वही value से इम आपको मिलने वाली है अब शुरुवात करते हैं हम कास्थी लिगानो theorem की तो कास्थी लिगानो theorem में होता क्या है जब भी आपकी strain energy में changes आते हैं with respect to force तो वो deflection जो है force की ही direction में provide करता है जब भी आपकी strain energy में force के respect में कोई भी change आएंगे तो वो deflection component आपको देगा direction of force में अगर मैं इस statement के base पे बात करूँ तो जब आपने एक body के उपर बहुत अलग-अलग कई loads लगाएं हैं आपने एक body के उपर कई सारे loads लगा दिये हैं तो जो आपकी total strain energy का partial derivative आपको मिलने वाला है load के respect में किसी एक load के respect में तो वो जो deflection देगा वो उसी load की direction में आपको provide करेगा उसी load की direction में ही आपको वो deflection देगा तो यहाँ पे condition ही होती है कि load और deflection का जो relation होना चाहिए वो linear होना चाहिए माल लिजे जैसे यह body है इसके उपर आपने तीन अलग-अलग load लगाएं है तो जब हम total strain energy का partial derivative करें माल लिजे इस load के base पे तो जो total strain energy का partial derivative आपने किया वो जो भी deflection आपको देगा वो इसी load की direction में आपको provide करेगा अब mathematically जब आप इसको express करते हैं इस theorem को express करते हैं तो वो du over dwi del li के बराबर होता है या फिर du over dmj जो है वो आपका theta j के बराबर होता है यह आपका deflection basis पे है यह आपका rotation basis पे है u जो है वो आपकी total strain energy है w i और mj जो है वो आपके load है यह आपका normal load है यह आपका rotational load है डेल आई और थीटा जे जो है वो आपकी डिफ्लेक्शन है नॉर्मल डिफ्लेक्शन रोटेशनल डिफ्लेक्शन वहीं जब आगे बढ़ते हैं तो हमने क्या किया कोई भी एक बीम ली है एबी जिसके उपर W1, W2, W3 तीन लोड आपके लग रहे हैं पॉइंट 1, 2 और 3 पे जो डिफ्लेक्शन को जो हो रही है W1, W2, W3 की वज़े से वो X1, X2 और X3 है वहीं जो आपका टोटल एनरजी रहने वाला है इस सिस्टम का W1, W2, W3 लोड लगने की वज़े से पॉजिशन 1 तक जो आपका टोटल एनरजी रहने वाला है उसको आप इस तरीके से देनोट करेंगे हाफ ओफ W1, X1 प्लस हाफ ओफ W2, X2 प्लस हाफ ओफ W3, X3 यहाँ वगडन जो आपका पहला है हाफ ओफ W1, X1 जो दूसरे पॉइंट पे वगडन है हाफ ओफ W2, X2 तीसरे पॉइंट पे वगडन है हाफ ओफ W3, X3 इन तीनों का समझोगा वो आपका टोटल स्ट्रेन एनरजी के बराबर होगा वहीं आप यह कहता है कि जब इन तीनों लोड में से किसी एक लोड को माल लीजे W1 को आप W1 पे W1 को आप कुछ increase कर देते हैं माल लीजे Del W1 से आपने इसको increase कर दिया तो यहाँ पे जो आपकी deflection है तीनों point की जो deflection है वो change होने वाली है Del X1 यहाँ पे जो point 1 पे deflection है वो Del X1 बढ़ जाएगी point 2 पे जो deflection है वो Del X2 बढ़ जाएगी point 3 पे जो deflection है वो Del X3 increase हो जाएगी तो इसके basis पे जो आपका extra work done आने वाला है अलग-अलग point पे उसकी बात की जाए तो point 1 पे जो आपका extra work आएगा वो क्या होगा W1 प्लस half of Del W1 Del X1 आपका total load हो गया W1 और Del W1 और वो आपका कटने वाला है किसके साथ multiply होने वाला है किसके साथ Del X1 के साथ जो आपकी नई deflection आई है वही point 2 पे बात करें तो आपका W2 ही weight रहेगा और Del X2 आपकी deflection बढ़ने वाली है तो इतना work आपका बढ़ जाएगा वहीं 3 point पे बात करें तो W3 Del X3 आपका weight बढ़ जाएगा या आपका work done बढ़ जाएगा तो यहाँ पे हम लोग बात करते हैं कि जो आपका increase आया है strain energy में वो कितना होगा वो total extra work done के बराबर होगा तो आप इन तीनों को add कर दीजे जब आप इन तीनों को add करेंगे तो आपके पास increase in strain energy आ जाएगा वहीं हम लोग बात करते हैं कि जो Del W1 Del X1 है आपका यह बहुती small term है क्योंकि 2 छोटी term साफाश पर multiply हो रही है यह एक और छोटी term बन जाएगी तो आप इसको neglect कर सकते हैं तो जो आपका change in या increase in strain energy आएगा वो W1 Del X1 प्लस W2 Del X2 प्लस W3 Del X3 आएगा वहीं जब आप load जो है apply कर रहे हैं उसको माल लीजे कि आप वो gradual है और 0 value से शिरू होके gradually वो बढ़ता आया है तो total strain energy जो आपकी रहने वाली है वो submission half into load into deflection होने वाली है तो यहाँ पर आप देखेंगे आपका U plus Del U जो आएगा यानि के half into load into deflection वाला case करके U plus Del U जो आपका आने वाला total strain energy जो आपकी आने वाली है सभी loads के apply होने के बाद वो half of W1 plus Del W1 X1 plus Del X1 मतलब पहले point पे W1 plus Del W1 आपका load है नया और जो आपकी deflection है वो X1 plus Del X1 है वहीं second point पे आपका W2 load है X2 plus Del X2 आपकी नई deflection है W3 जो है आपका load है X3 plus Del X3 आपकी total deflection है जब आप इस equation को solve करेंगे आपके पास यह equation आने वाली है कि total strain energy की यहाँ पे भी वही है कि Del W1 Del X1 जो है वो आपकी smaller quantity है उसे आप neglect कर सकते हैं तो यह आपकी equation जो है वो कुछ इस तरह के से convert हो जाएगी वहीं अब आप बात करते हैं U plus Del U आपका यह आया है total strain energy अगर मुझे खाली change चाहिए इस equation से तो आप क्या करेंगे पहली equation में आपने strain energy की value calculate की थी यहाँ पे आप देखेंगे इस equation में आपने strain energy की value calculate करी थी इस equation से number 3 equation से आप number 1 equation को strain energy को जो आपने starting में निकाला था उसको minus करवाएंगे जब आप इसे minus करवाएंगे तो आपका जो change in strain energy है वो कुछ इस तरीक के से आएगा half of w1 del x1 plus half of del w1 x1 plus half of w2 del x2 plus half of w3 del x3 वहीं जब आप इस half को आगे ले जाएंगे तो यह twice of del u हो जाएगा यहाँ पे आप del w1 x1 को बाहर निकाल लिजे बाकी तीनों terms को यहाँ ले लिजे यह जो term है आपकी w1 del x1 plus w2 del x2 plus w3 del x3 यह जो term है यह आपकी del u के बराबर होती है जो आपने second equation में पढ़ा था इन terms को neglect करने के बाद आपका del u का value w1 del x1 plus w2 del x2 plus w3 del x3 आया था तो वहाँ इसकी जगे पे आपने del u put किया तो आपकी del u की जो value है इस del u को उदर ले जाके minus करवाने के बाद जो आपकी del u की value आई है वो del w1 x1 आई है इसके base पे del w1 आप नीचे ले जा सकते हैं तो आपके बाद del u over del w1 equals to x1 आएगा इसके बाद जब आप देखते हैं limit apply करते हैं तो आपका del u जो है del u upon del w1 जो है वो x1 के ब्राबर आजाता है वहीं जब आप partial derivative करते हैं strain energy का with respect to w1 load 1 तो जो आपकी deflection आ रही है w1 के अंदर तो वो किस direction में आपकी w1 वो आपकी किस direction में है sir w1 direction में है तो वहीं आप देखते हैं कि del u by del w2 को भी आप x2 लिख सकते हैं तो जो general form आपकी आजाती है वो del u by del w i equals to x i आजाती है यहीं हमने जो है कास्टी लिगानों theorem की starting में जब बात करी थी तो हमने इसी formula के बारे में बात की थी कि del u over del w i जो है वो del i के equal होता है तो यह आपका mathematical expression आगे आपके किस के लिए cast लिगानों theorem के लिए वहीं इसको जब हम angular rotation के base पे देखता है तो आपका theta i जो है वो del u by del mi के बराबर होता है m जो है वो यहाँ पे आपके couple को denote करता है आगे बढ़ते हैं हम लोग Maxwell theorem की तरफ जब हम Maxwell theorem को पढ़ते हैं होता क्या है कि माल लीजिए आपका second system जो है वो displacement कुछ कर रहा है तो उसकी वज़े से first system जो है आपके load का उसमें कुछ ना कुछ work done होता है जो ये work done है जो first system में हो रहा है ये second system में work done होने work done जो second system का work done है उसके बराबर होता है जब आपका first system जो है वो displacement cause करेगा अगर simple words में हम इसकी बात करते हैं तो माल लीजिए आपने load W जो है वो apply किया है किसी point A पे तो ये क्या करता है ये दूसरे point B पे भी कुछ ना कुछ deflection cause करता है वही जब आप ये same load ये same load जो है आप B point पे apply करेंगे तो deflection जो है A point पे भी cause करेगा तो अपने आप में जो आपका YBA जो है वो YAB के बराबर हो जाएगा माल लीजिए ये आपका कोई भी member है इस पे आपके दो points है ये point A है ये point B है आपने load apply किया point A पे तो ये point A पे जो load apply हुआ है ये B point पे भी कुछ ना कुछ deflection को करेगा वही same load आप अब की बार A से हटाके B पे लगाते हैं तो उसकी वज़े से कुछ ना कुछ deflection जो है वो A में आएगी तो यहाँ जो ये दोनो deflection आपकी आती है A की वज़े से B पे और B की वज़े से A पे तो वो दोनो deflection जो होती है वो same होती है ये Maxwell theorem कहती है तो यहाँ पे जो आपका जैसे ये YBA लिखा हुआ है तो YBA का मतलब क्या है जो पहले आता है उसका मतलब है कि आपका deflection कौन से point पे है जो बाद में point लिखा होता है subscribe लिखा होता है वहाँ उसका मतलब होता है कि load apply हो रहा है यहाँ पे B में deflection हुआ है A पे load apply हुआ है यहाँ पे deflection हुआ है और B पे load apply हुआ है वहीं आगे बढ़ते हैं Maxwell theorem में तो हम लोग क्या करते हैं हमने मान लिया W1 load हमने लिया है point A पे point A पे तो उसकी वज़े से deflection जो produce हो रही है वो point A पे जो हो रही है वो Y A है और B पे जो produce हो रही है वो Y B A है आपने A point पे W1 load लिया उसकी वज़े से A point पे जो deflection आया वो Y A आया B point पे जो आपका deflection आया वो Y B A आया वहीं आपने जब B point पे same load w1 apply किया तो b point पे जो आपका deflection आया वो yb आया और a point पे जो आपका deflection आया वो yab आया तो जब body के अंदर हमने w1 load apply किया w1 load apply करने के बाद हम लोग क्या करते हैं कि additional load w2 और लगा देते हैं तो जो total strain energy मेरी बनेगी वो क्या होगी energy due to load of w1 plus energy due to load w2 तो पहले w1 लगा हुआ है तो half w1 ya आपका यहाँ पे load होने वाला है वहीं जो आपके b point पे load आने वाला है वो आने वाला है w1 yab plus half of w2 yb इसी तरीके से जब आप लोग क्या करते हैं कि अब पहले आप w2 लगाते हैं उसके बाद आप एक additional load लगाते हैं जिसको आप w1 कह रहे हैं आपने पहले apply किया w2 और अब apply कर दिया आपने क्या w1 तो जो total strain energy u-dess आपका रहने वाला है वो energy due to load w2 plus energy due to load w1 होने वाला है इसके बेस पे आपके equation जो बनेगी वो half of w2 yb plus w2 yba plus half of w1 ya बनने वाली है अब आपको पता है जो आपकी final loading है वो same होगी देखे पहले आपने w1 लगाया था उसके बाद w2 sum करेंगे पहले आपने w2 लगाया फिर उपर w1 आप sum करेंगे तो दोनों का sum जो है वो बराबर आएगा तो आपकी final loading जो है वो दोनों cases में same है तो आपकी जो ये दो values आई है एक ही आया है आपका total strain energy एक ही आया है आपका total strain energy इन दोनों का आप बराबर रख सकते हैं जब आब इन दोनों equations को बराबर रखते हैं और load जो है उसको आप कहा देते हैं कि w1 जो है वो w2 के बराबर है और इन दोनों को आप W से denote करते हैं तो जो आपकी equation है उपर वाली वो reduce होके YAB equals to YBA की form में रह जाती है इसका मतलब कि आप किसी भी point पे deflection create करवाएं मतलब आपको कितने भी load लगाएं आपकी जो deflection आने वाली है दोनों points पे वो क्या आने वाली है same आने वाली है पहले के उपर लगाने की वज़से दूसरे में जो deflection आई दूसरे पे load लगाने की वज़से जो पहले में deflection आई वो दोनों deflection आपकी क्या होती है same होती है यह आपकी Maxwell theorem आपको समझाती है Thank you